नमस्कार दोस्तों, welcome friends. आज हम Atomy नेपाल का जो रजिस्ट्रेशन है उसके बारे में डिस्कस करेंगे। तो ये जो वेबसाइट है global dot Atomy dot com, इस पे आपको विजिट करना है। और राइट साइड में आप देख रहे हैं जितने मेन्यूज़ वगैरह हैं, आप एक एक मेन्यू के ऊपर क्लिक करके यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे किस तरीके से आपको सारी चीज़ें यहाँ पे अवेलेबल होने वाली हैं। तो सबसे पहले Atomy Nepal Registration के लिए राइट साइड में आपको क्लिक करना है Atomy हब पे, और फिर राइट साइड में जो ज्वाइन देख रहे हैं आप, इस ज्वाइन के ऊपर आपको क्लिक करना है। जैसे ज्वाइन के ऊपर आप क्लिक करेंगे दोस्तों, तो यहाँ पे आपको नेपाल का जो कंट्री है वो सेलेक्ट करना है। और ऊपर जो कंट्री देख रहे हैं वो अठारह कंट्री है जहाँ पे Atomy ऑफिशियली रजिस्ट्रेशन हो चुकी है और वहाँ पे आपको पे आउट स्टार्ट हो चुका है इन कंट्रीज़ के अंदर। ओके, और ग्लोबल मेंबरशिप में Atomy अभी सत्तर प्लस कंट्रीज़ में फ्री रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो चुका है। तो यहाँ पे आपको कंट्रीज़ सेलेक्ट करने हैं नेपाल। तो हम यहाँ पे Atomy नेपाल का जो फ्री में रजिस्ट्रेशन है उसके ऊपर डिस्कस करेंगे कि किस प्रकार से आप Atomy नेपाल में फ्री में रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। जैसा कि आप स्क्रीन पे देख रहे हैं, आपको स्क्रॉल करना है और नेपाल का ये सेंटर में दिया गया है। तो इस नेपाल के जो आइकॉन है इसके ऊपर आपको क्लिक करना है यहाँ पे। ओके, ये दूसरे कंट्रीज हैं, सेंटर में नेपाल देख रहे हैं आप, और यहाँ पे आपको क्लिक करना है। ओके, और क्लिक करने के बाद जो नीचे दिया गया है गो टू वेबसाइट, तो उसके बाद आपको गो टू वेबसाइट पे क्लिक करना है और फिर जो नेक्स्ट जो रजिस्ट्रेशन का पार्ट है वो यहाँ पे स्टार्ट होगा। ओके, तो जस्ट लाइक ये जितने भी कंट्रीज़ हैं यहाँ पे Atomy का रजिस्ट्रेशन फ्री में स्टार्ट हो चुका है और आप अपनी जो टीम है वो इंटरनेशनली एक्सप्लोर कर सकते हैं। और अगर आप Team Warrior के साथ जुड़ना चाहते हैं, और हमारी जो टीम है ट्वेंटी थ्री प्लस कंट्रीज़ में जा चुकी है। तो ये नेपाल है, यहाँ पे नेपाल पे क्लिक करना है आपको। ओके, और फिर गो टू दी वेबसाइट पे क्लिक करना है। जैसे आप वेबसाइट पे जाओगे तो यहाँ पे Atomy Nepal Registration का जो वेबसाइट वर्जन है वो यहाँ पे ओपन होगा और welcome to sign up का जो मैसेज है स्क्रीन के ऊपर इस तरीके का मैसेज आएगा आपके पास, my global membership registration guidelines. तो यहाँ पे आपको कुछ गाइडलाइंस हैं जो फॉलो करनी है यहाँ पे। ओके, तो इस प्रकार से यहाँ पे आपको जो रजिस्ट्रेशन की गाइडलाइंस है वो फॉलो करनी है। Yes I have a sponsor, तो yes I have a sponsor के ऊपर आपको क्लिक करना है। अगर आप नेपाल के मेंबर है, आपको Atomy ज्वाइन करना है तो स्पॉन्सर आईडी आपके पास होना चाहिए। और अगर आपके पास स्पॉन्सर आईडी नहीं है तो आप Team Warrior के टॉप लीडर्स को इंडिया में कॉल कर सकते हैं, आपको स्पॉन्सर आईडी मिल जाएगी यहाँ पे। और ये साइन अप प्रोसेस है, इसमें फर्स्ट जो स्टेप है वो मेंबरशिप एग्रीमेंट है, सेकंड टर्म ऑफ एग्रीमेंट है, थर्ड वेरिफिकेशन होगा यहाँ पे, फिर इन्फॉर्मेशन, फिर स्पॉन्सर और फिर कंप्लीट। सिर्फ सिक्स स्टेप है, बिल्कुल सिंपल स्टेप्स हैं रजिस्ट्रेशन के लिए। तो एक एक स्टेप्स के ऊपर आपको क्लिक करना पड़ेगा, कंप्लीट करना पड़ेगा और लास्ट में जो आपका रजिस्ट्रेशन पार्ट है वो यहाँ पे कंप्लीट हो जाएगा। ओके, तो मेंबरशिप गाइडलाइंस है यहाँ पे, इस पर आपको चेक बॉक्स पे करना है और फिर नेक्स्ट पे करना है। ओके, जैसे नेक्स्ट पे करेंगे तो नेक्स्ट जो टर्म्स ऑफ एग्रीमेंट्स है इसमें आपको क्लिक करना है यहाँ पे। ओके, टर्म्स ऑफ एग्रीमेंट्स पे सारी की सारी चीज़ें यहाँ पे टर्म्स ऑफ एग्रीमेंट्स पे आपको क्लिक करना है और बॉक्सेज है उन पे क्लिक करना है और लास्ट में ये इस बॉक्स पे क्लिक करना है। ओके, तो जैसे ही आप यहाँ पे इस बॉक्स पे क्लिक करोगे तो रजिस्ट्रेशन पार्ट यहाँ पे कंप्लीट होना स्टार्ट हो जाएगा। फर्स्ट नेम डालना है फर्स्ट कॉलम में, राइट वाले में लास्ट नेम डालना है। फिर उसके बाद आपको आपका डेट ऑफ बर्थ और ये नेपाल कंट्री का आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना है, नेपाल कंट्री का mobile code. Okay, nine seven seven plus nine seven seven. Okay, तो यहाँ पे आपको नेपाल सेलेक्ट करना है, तो ये लास्ट में plus nine seven seven Nepal country का कोड है और राइट साइड में आप मोबाइल नंबर एंटर करना है आपको। ठीक है, तो सारी इन्फॉर्मेशन मैं यहाँ पे फिलअप कर रहा हूँ और उसके बाद देखेंगे कि नेक्स्ट स्टेप कौन सा है। तो ये सारी इन्फॉर्मेशन मैंने फिलअप की यहाँ पे, first name, last name, date of birth, mobile number. Okay, और उसके बाद ये राइट साइड में बॉक्सेस पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको डॉक्यूमेंट दोस्तों अपलोड करना है, पासपोर्ट, नेपाल का नेशनल आईडी और जो भी डॉक्यूमेंट अपलोड करोगे उसका आपको यहाँ पे करना है। ओके, तो यहाँ पे आपको फ्रंट साइड अपलोड करना है, बैक साइड अपलोड करना है और यहाँ पे बैक साइड भी हम अपलोड कर देंगे। ओके, और उसके बाद जो पासपोर्ट नंबर है उसका नंबर यहाँ पे आपको डालना है, जैसा कि मैं डाल चुका हूँ ऑलरेडी। ओके, तो लाइक that इस प्रकार से आपको नेपाल का रजिस्ट्रेशन करना है। बिल्कुल सिंपल है दोस्तों और इसमें कुछ हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है। आपको आईडी प्रूफ में नेपाल का पासपोर्ट या नेशनल आईडी, जैसे इंडिया में आधार कार्ड, वोटर आईडी होता है, वैसे ही नेपाल में उसका आईडी का फ्रंट एंड बैक अपलोड करना है और उसका आईडी नंबर भी डालना है ऊपर, जैसा देख रहे हैं your identity document number. Okay, तो पहले वाले में फ्रंट, राइट वाले में बैक और ऊपर आइडेंटिटी डॉक्यूमेंट का नंबर डालना है। फिर नेक्स्ट स्टेप आपको प्रोसेस करना है। ओके, तो नेक्स्ट स्टेप में आपको क्या करना है, स्पॉन्सर आईडी डालना है दोस्तों। और स्पॉन्सर आईडी में आपको आपकी टीम के नीचे ये आईडी प्लेस करनी है, तो जिस स्पॉन्सर के नीचे आपको आईडी प्लेस करनी है उसका स्पॉन्सर आईडी नंबर डालना है यहाँ पे। और एक बार आपको रीचेक करना है सारी की सारी इन्फॉर्मेशन। और यहाँ पे नेक्स्ट आपका मेल है या फीमेल है वो सेलेक्ट करना है यहाँ पे आपको। Okay, first name, last name और लोकल नेम क्या है वो भी आप यहाँ पे डाल सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, सेम नाम आप डाल सकते हो यहाँ पे। और मेल और फीमेल सेलेक्ट करना है आपको नीचे के जो बॉक्सेस हैं उसमें। और जैसे मेल और फीमेल आप सेलेक्ट करोगे तो यहाँ पे आप, ठीक है, तो यहाँ पे आपको मेल और फीमेल सेलेक्ट करने के बाद आपको पासवर्ड सेलेक्ट करना है, पासवर्ड, फर्स्ट पासवर्ड, फिर अगेन रिपीट पासवर्ड और फिर guest password, like that. Okay, तो यहाँ पे पासवर्ड सेलेक्ट करना है आपको, फिर कंफर्म पासवर्ड करना है, अगेन पासवर्ड रिपीट करना, नीचे गेस्ट पासवर्ड डालना है, फिर उसके नीचे आपको अपनी ईमेल आईडी डालनी है। और ईमेल आईडी डालने के बाद एड्रेस डालना है जो आपका पासपोर्ट में है। यहाँ पे एड्रेस दो कॉलम है, दोनों कॉलम में भरना है आपको एड्रेस। ओके, जो नीचे देख रहे हैं ये कंफर्म पासवर्ड कर दिया हमने, गेस्ट पासवर्ड भी हम यहाँ पे डाल चुके हैं। ओके, लेफ्ट साइड में, और मैं स्क्रीन के ऊपर पूरी चीज़ें नहीं दिखा सकता आपको। ओके, तो ये सारी चीज़ें हैं। तो यहाँ पे बस आपको मैं स्टेप बाय स्टेप बता रहा हूँ कि किस प्रकार से आप Atomy नेपाल में ज्वाइन हो सकते हैं, Atomy इंडिया Team Warrior के साथ आप जुड़ के अपना फ्यूचर सिक्योर कर सकते हैं। और रजिस्ट्रेशन का जो पार्ट है उसमें स्टेप बाय स्टेप यहाँ पे मैं आपको सारी जानकारी दे रहा हूँ। ओके, तो नेक्स्ट आपको यहाँ पे उसके बाद पासवर्ड, गेस्ट पासवर्ड, पासवर्ड दो बार डालना है आपको, ठीक है। राइट साइड में कंफर्म पासवर्ड में अगेन सेम पासवर्ड डालना है, नीचे गेस्ट पासवर्ड डालना है और उसके नीचे आपको एड्रेस डालना है। ओके, और ये ईमेल आईडी वगैरह डालना है आपको। फिर नेक्स्ट पे आपको क्लिक करना और एड्रेस दो कॉलम में डालना है दोस्तों, आपको ये ध्यान रखना है। ओके, दो कॉलम, इसके दो कॉलम है और ये सारी चीज़ें हैं। यहाँ पे नेशनलिटी में ऊपर जो को जो फर्स्ट कॉलम है उसमें नेपाल ऑटोमेटिक लिख करके आ जाएगा। फिर नेक्स्ट करना है यहाँ पे आपको, ठीक है। जैसे आप नेक्स्ट करोगे तो उसके बाद आपको स्पॉन्सर आईडी डालना है यहाँ पे, और स्पॉन्सर आईडी आपकी टीम में आप इसको कहाँ ज्वाइन करवाना चाहते हैं, किसके थ्रू आपके पास नेपाल के लीडर्स आए, तो उसके नीचे आप इसको डालिए। ओके, तो नेक्स्ट जो स्टेप है साइन अप का लास्ट जो स्टेप है उसमें स्पॉन्सर आईडी डालना है सर आपको। तो यहाँ पे हम स्पॉन्सर आईडी डालेंगे और राइट साइड में सर्च पे क्लिक करेंगे तो वो स्पॉन्सर आईडी नंबर और नाम सही है कि नहीं ये आपको वेरीफाई करना यहाँ पे बहुत ज़रूरी है। ओके, तो ये स्पॉन्सर आईडी नंबर मैंने डाल दिया है। अब राइट साइड पे मैं सर्च के ऊपर क्लिक करूंगा और कंफर्म करूंगा कि जो मैंने sponsor ID number ADN number जो डाला है और नाम वो सही है या नहीं है। अगर वो सही है तो आपको चेक करना है, फिर कंफर्म करना है आपको, ठीक है। तो नेक्स्ट मैं यहाँ पे डालूंगा स्पॉन्सर आईडी। ओके, तो स्पॉन्सर आईडी नंबर डाला मैंने और राइट साइड पे मैंने सर्च पे यहाँ पे क्लिक किया दोस्तों, ठीक है। जैसे मैं सर्च पे क्लिक करूँगा राइट साइड में तो आपका स्पॉन्सर आईडी नंबर और नाम यहाँ पे आ जाएगा। ओके, सर्च पे क्लिक किया हमने, उसके बाद स्क्रीन के ऊपर आपका जो स्पॉन्सर आईडी और नाम है वो यहाँ पे लिख करके आएगा डेफिनेटली, राइट। ये इस तरीके से ये स्पॉन्सर आईडी नंबर है और नीचे पोजीशन लेफ्ट में जाएगी। जैसा कि आपको पता है कि कोई भी स्पॉन्सर आईडी है उसके नीचे रजिस्ट्रेशन होता है, तो फर्स्ट जो रजिस्ट्रेशन है ऑटोफिल पोजीशन होती है वो लेफ्ट में जाता है, राइट में नहीं जाता। ये बाय सिस्टम डिफ़ॉल्ट जाती है आईडी लेफ्ट में। अगेन इस आईडी के स्पॉन्सर से आ जाएगी राइट में, तो पहली आईडी इसके लेफ्ट में जाएगी यहाँ पे। ओके, तो इस प्रकार से और सेलेक्ट करना है आपको यहाँ पे। जैसे सेलेक्ट करोगे तो आईडी के ऊपर जो नाम है और जो सेंटर है वो यहाँ पे आएगा आपका, नालंदा Team Warrior सेंटर जो कि बिहार में है, और बिहार का ये सेंटर नेपाल के बिल्कुल नज़दीक है, पटना के पास है हमारा, पटना से 40 किलोमीटर दूर है। ओके, तो नालंदा Team Warrior सेंटर के अंदर यहाँ पे सिलेक्शन हो जाएगा और centre as a same as a sponsor पे यस करना है, choose the same centre as your upline. तो अपलाइन का सेंटर नालंदा का है तो आपका नेपाल का सेंटर भी ये नालंदा Team Warrior सेंटर होगा। नेक्स्ट करना है यहाँ पे। जैसे आप नेक्स्ट करोगे दोस्तों तो welcome, आप Atomy Team Warrior की टीम में ज्वाइन हो, हो चुके हो। राइट now आप Atomy नेपाल के ऑफिशियल मेंबरशिप ले चुके आप और यहाँ पे आपका जो रजिस्ट्रेशन है वो कंप्लीट हो चुका है दोस्तों। तो कॉन्ग्रेचुलेशन का मैसेज आ जाएगा, आपका Atomy मेंबरशिप रजिस्ट्रेशन कंप्लीट हो चुका है यहाँ पे और आप Team Warrior के साथ जुड़ चुके हो इंडिया के अंदर। और being a Atomy India diamond master आप सभी का welcome है, जितने भी हमारे नेपाल के फ्रेंड्स हैं। और।